हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी। स्वागत है आपका हमारे अपने यूट्यूब चैनल Sudhir Tutorials में। और फ्रेंड्स, अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और आज हम पढ़ेंगे शिक्षा के बारे में, जिसका इंग्लिश में होता है Education कहते हैं जिसे हम इंग्लिश में। और Education शब्द जो है ये इंग्लिश के तीन, अ, शब्दों से मिलकर बना है। पहला है एजुकेटम। तो एडुकेटम का मतलब होता है, ई का मतलब होता है अंदर से, और ड्यूको का मतलब होता है बाहर लाना, मतलब अंदर से बाहर लाना ही क्या कहलाता है हमारा Education. फिर है दूसरा हमारा एजुके-, एडुकेयर, जिसका, अ, मतलब होता है पालन पोषण। फिर आता है एडुशेयर, जिसका मतलब होता है आगे बढ़ना। और फिर शिक्षा शब्द की उत्पत्ति अगर पूछा जाए तो शिक्षा शब्द की उत्पत्ति संस्कृत भाषा के शिक्ष धातु से हुई है। शिक्ष धातु जिसका अर्थ होता है सीख। और कुछ राइटर्स ने, अ, इनके शिक्षा के कुछ, अ, डेफिनेशन दी हुई है, जिसको देख लेते हैं, हमारे एग्जाम में ये पूछे भी जाते हैं। जैसे कि फ्रॉबेल जी ने कहा है, शिक्षा वह प्रक्रिया है जो बालक के अंतर्निहित गुणों को प्रकाशित करती है। इनका कहना था कि शिक्षा मतलब ऐसी प्रक्रिया है जो बालक के अंतर्निहित गुणों को बाहर लाती है या फिर उसे प्रकाशित करती है। टैगोर जी ने कहा था कि सर्वोच्च शिक्षा वही है जो संपूर्ण सृष्टि से हमारे जीवन का सामंजस्य स्थापित करती है। और गांधी जी ने कहा था कि शिक्षा से अभिप्राय बालक व व्यक्तियों के शरीर, म-, मन, आत्मा के सर्वांगीण विकास से है। गांधी जी का कहना था कि शिक्षा जो है ये बालक या व्यक्ति के शरीर, मन और आत्मा तीनों का सर्वांगीण विकास, मतलब सबका विकास करना है। अरस्तु जी ने कहा था कि स्वस्थ मनुष्य में स्वस्थ, सॉरी, स्वस्थ शरीर में स्वस्थ, अ, मन का सृजन होता है। ये एग्जाम में पूछे भी जा चुके हैं, तो इसको आप ध्यान रखिएगा। फिर जो है शिक्षा जो है ये एक इंपॉर्टेंट लाइन है कि शिक्षा जो है ये जन्म से प्रारंभ होकर मृत्यु तक चलने वाली प्रक्रिया है। शिक्षा एक ऐसी प्रक्रिया है जो हमारे जन्म से ही शुरू हो जाती है, हमें ये किसी न किसी रूप में जीवन प्रयत्न सीखने को मिलती है जब तक हमारी मृत्यु ना हो जाए। ऐसा नहीं है कि अगर हम पढ़ना छोड़ दें तो फिर हमारा, अ, शिक्षा भी ख़त्म हो जाएगा। जीवन प्रयत्न हम जो कुछ भी सीखते हैं वो शिक्षा के अंतर्गत ही आता है और ये मृत्यु, मृत्यु तक चलती रहती है। फिर है शिक्षा पहले राज्य सूची में था। शिक्षा जो सी-, तीन सूचियाँ होती हैं हमारी, अ, संघ सूची या केंद्र सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची। और राज्य सूची जो हो-, राज्य सूची में राज्य कानून बनाता है और केंद्र सूची में या फिर संघ सूची में केंद्र का सरकार कानून बनाती है। बात करें अगर समवर्ती सूची में तो ये दोनों का मिक्सअप होता है, राज्य और केंद्र दोनों का। तो शिक्षा जो है ये पहले राज्य सूची का विषय था, लेकिन बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर जब हुआ था तो इसमें शिक्षा को समवर्ती सूची में डाल दिया गया था। बयालीसवां संविधान संशोधन को हम मिनी संविधान भी कहते हैं।
रॉस के अनुसार शिक्षा की बात करें तो रॉस के अनुसार शिक्षा में चुंबक के समान दो ध्रुव होते हैं। देखिए, रॉस ने शिक्षा की तुलना चुंबक से की है और चुंबक में दो ध्रुव होते हैं, एक होता है उत्तरी ध्रुव और एक होता है दक्षिणी ध्रुव। फिर है कि ये भी बहुत ही इम्पॉर्टेंट है कि शिक्षा एक द्विमुखी प्रक्रिया है। दो व्यक्ति थे, एक व्यक्ति ने कहा था कि शिक्षा एक द्विमुखी प्रक्रिया है और एक जॉन डीवी हैं, उन्होंने कहा था कि शिक्षा एक त्रिमुखी प्रक्रिया है। तो शिक्षा को एक शिक्षा को द्विमुखी प्रक्रिया कहने वाले जो थे वो जॉन एडम्स थे। उनका कहना था कि शिक्षा में सिर्फ शिक्षक और छात्र ही होने चाहिए। बात करें अगर शिक्षा के त्रिमुखी प्रक्रिया की तो ये कहा था जॉन डीवी ने, और जो सही भी है, जिसमें शिक्षक होता है, शिक्षार्थी होता है और हमारा पाठ्यक्रम होता है, जिसको हम व्यवहार या फिर उद्देश्य भी कहते हैं। फिर बात करते हैं अगर शिक्षा के प्रकार की, ये तीन प्रकार की होती है, औपचारिक, गैर औपचारिक और अनौपचारिक। अगर बात करें औपचारिक की तो औपचारिक शिक्षा और गैर औपचारिक शिक्षा में हमें डिग्रियाँ मिलती हैं, लेकिन अगर अनौपचारिक की बात करें जिसको इनफॉर्मल कहते हैं, इसमें हमें कोई डिग्री नहीं मिलती है। बात करें औपचारिक की तो इसको कहते हैं फॉर्मल, और ये पूर्व निर्धारित होता है, जैसे हमारा पाठ्यक्रम होता है निर्धारित, समय हमारा होता है और शिक्षण विधियाँ, इसमें इन शिक्षण विधियों का प्रयोग होता है, समय हमारा फिक्स रहता है और हमारा पाठ्यक्रम होता है। इसमें हमें अध्यापक की ज़रूरत होती है। ये शिक्षा हमें विद्यालय या यूनिवर्सिटी में मिलती है और ये इनफ्लेक्सिबल शिक्षा होती है, मतलब कि ये लचीलापन नहीं होता है। बात करें अगर गैर औपचारिक शिक्षा की, जिसको हम नॉन फॉर्मल कहते हैं, तो इसमें इसके अंतर्गत आ जाएगा हमारा दूरस्थ शिक्षा, ओपन लर्निंग और पत्राचार शिक्षा। और बात करें अगर अनौपचारिक शिक्षा की तो ये भी पूर्व निर्धारित कह सकते हैं कि होता है और ये बहुत ही लचीला मतलब फ्लेक्सिबल होता है और ये हमारे जन्म से ही शुरू हो जाता है। इसके अंतर्गत हम जीवन की शिक्षा लेते हैं, जैसे कि परिवार से हम कुछ ना कुछ सीखते हैं, हम कहीं ना कहीं किसी ना किसी से किसी ना रूप किसी ना किसी रूप में कुछ ना कुछ हमेशा सीखते रहते हैं। तो ये जीवन की शिक्षा होती है, जैसे हम अपने परिवार से कुछ सीखते हैं, मित्र से कुछ सीखते हैं, अगर हम टीवी देख रहे हैं तो उससे भी हमें कुछ सीख मिलती है, रेडियो हो गया, इंटरनेट हो गया, तो ये सब जो इन सब चीज़ों से जो सीखना होता है ये हमारा अनौपचारिक शिक्षा के अंतर्गत आता है। लेकिन जो हमारी स्कूली शिक्षा होती है वो हमारा औपचारिक होता है। तो फ्रेंड्स, ये हो गया शिक्षा से संबंधित शिक्षा के टॉपिक। मिलते हैं नए वीडियो में।